नमस्ते विद्यार्थी मित्रों एम एस स्कूल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। कक्षा नौ, विषय हिंदी, इकाई सोलह, भारतीय संस्कृति में गुरु शिष्य संबंध, जिनका साहित्य प्रकार है निबंध। निबंध है लेखक के विचारों का सुगठित, सुबोधित और व्यवस्थित लेख होता है। हमारा यह निबंध जिनके लेखक है आनंद शंकर माधवन। श्री आनंद शंकर माधवन का जन्म केरल प्रदेश के क्विलन ज़िले में हुआ। डॉक्टर जाकिर हुसैन के संपर्क में आने से हिंदू मुस्लिम के मधुर संबंधों में पक्षधर बन गए। महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन में भी माधवन जी का सक्रिय सहभाग रहा। जेल में रहकर हिंदी भाषा का अध्ययन किया। जेल से छूटकर आप भारत भ्रमण को निकल पड़े और बाद में बिहार में मंदार विद्यापीठ की स्थापना की। सन उन्नीस सौ चौरासी में अद्वैत मिशन और सन 1985 में शिवधाम अभिनव शिक्षा नगरी की स्थापना की। अब आप तीनों संस्थाओं के संचालक हैं। मलयालम तथा तमिल दोनों ही भाषा पर पूर्ण अधिकार होने के बावजूद आपने हिंदी साहित्य में सृष्टि की है। आपके विषयों में दार्शनिकता, आधुनिकता एवं आध्यात्मिक का बाहुल्य है। बिखरे हीरे, अनल शलाका, हिंदी आंदोलन, आमंत्रित मेहमान, आरती, उषा, संजीवनी आदि आपकी प्रमुख रचनाएँ हैं। आमंत्रित मेहमान बिहार राष्ट्रभाषा परिषद द्वारा पुरस्कृत है। हमारे लेखक माधवन जी, जिनका जन्म केरल प्रदेश के क्विलन ज़िले में हुआ है। डॉक्टर जाकिर हुसैन के संपर्क में आने से हिंदू मुस्लिम के बीच के जो संबंध है उसमें भी मधुरता आई है और उनके वे पक्षधर है वो बन गए। महात्मा गांधी गांधी जी के द्वारा जो भारत छोड़ो आंदोलन जो सन 1942 में हुआ था, उस आंदोलन में माधवन जी सक्रिय भागीदार रहे। कई बार उसको जेल भी जाना पड़ा। जेल में रहकर उन्होंने हिंदी भाषा का अध्ययन किया। जेल से छुटकर वो भारत भ्रमण को निकलने, निकल पड़े और बाद में बिहार में उसने मंदार विद्यापीठ और अद्वैत मिशन तथा शिवधाम अभिनव शिक्षा नगरी की स्थापना की और तीनों संस्थाओं के अभी वो संचालक भी है। उनका पूर्ण अधिकार मलयालम और तमिल भाषाओं पर था, फिर भी उन्होंने हिंदी साहित्य में अपनी कलम चलाई। उनके विषयों में दार्शनिकता, आधुनिकता एवं आध्यात्मिकता का बाहुल्य है, वो देखने को मिलता है। बहुत सी ऐसी प्रमुख रचनाएँ जो यहाँ पे दी गई है। आमंत्रित मेहमान जो उनकी रचना है वो बिहार राष्ट्रभाषा परिषद द्वारा सम्मानित भी है।
ये जो हमारा निबंध है, भारतीय संस्कृति में गुरु शिष्य संबंध। गुरु शिष्य का संबंध कैसा होना चाहिए? हमारा प्राचीन गुरु शिष्य का संबंध कैसा था और आज कैसा है, आज की परिस्थिति कैसी है, ये यहाँ पे बताया गया है। माधवन जी ने प्राचीन गुरु शिष्य परंपरा की गरिमा को स्पष्ट करते हुए वर्तमान शिक्षा प्रणाली पर परोक्ष रूप में करारा व्यंग किया है। व्यंग यानी कटाक्ष किया है कि हम जानते हैं कि हमारे जो प्राचीन शिक्षा प्रणाली है वो दिखाते हुए, उनकी जो गरिमा है वो दिखाते हुए हमारी आज की जो शिक्षण प्रणाली है उस पर परोक्ष रूप से कटाक्ष किया गया है। आज हमारे समाज में व्यावसायिक बोलबाला यानी कि प्रचलन है, व्यवसाय ही प्रचलन है, व्यवसाय रूपी संस्कृति है वो प्रचलित है। ये बस उनके ही कारण हमारे जो गुरु शिष्य के बीच का जो संबंध है उसमें भी परिवर्तन आया है। पहले हम विद्यालय को मंदिर के समान माने जाते थे और शिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान था, वह परम सुख प्राप्ति का एक माध्यम था। उस जमाने में पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी। क्या आज वैसी स्थिति है? क्या आज शिक्षा के क्षेत्र में वही निष्ठा, वही त्याग नजर आता है? लेखक ने हमें अंतर्मुख होकर सोचने के लिए बाध्य किया है। हम जानते हैं कि विद्यालय को मंदिर के रूप में माना जाता था, शिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान मानते थे और वह परम सुख प्राप्ति का एक माध्यम भी माना जाता था। पर आज के ज़माने में और आज की वो जो स्थिति है, क्या वो वैसी है? प्रश्नार्थ चिन्ह लग गया है। पहले के ज़माने में विद्यालय में हमें पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी, पर आज हम भी जानते हैं कि हमारी परिस्थिति कैसी है। यहाँ पे एक प्रश्नार्थ चिन्ह दिया गया है, क्या आज भी वैसी स्थिति है जो हमारी पहली शिक्षा प्रणाली थी वैसी? क्या आज भी हमारे जो शिक्षा का क्षेत्र है, क्या वही निष्ठा, क्या वही त्याग हमें देखने को मिलता है? ये सब जो प्रश्न पूछे गए हैं वो हमें सोचने के लिए मजबूर करते हैं। इसीलिए ये जो निबंध है वो विचारशील निबंध है और हमें लेखक ने सोच पर, सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आज की शिक्षा कैसी बन गई है। तो चलो हम ये जो निबंध है जिनमें गुरु शिष्य के संबंध को वर्णन किया गया है, तो निबंध की हम शुरुआत करते हैं।
हमारे समाज में व्यावसायिक संस्कृति का बोलबाला है। इसी कारण गुरु शिष्य संबंधों में परिवर्तन आया है। पहले विद्यालय मंदिर के समान माने जाते थे। शिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान था। वह परमेश्वर प्राप्ति का एक माध्यम था। पैसा देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी। आज स्थिति बिल्कुल बदल गई है और अब शिक्षण कार्य पेट पालने का साधन बन गया है। हम जानते ही है, आज हमारा जो समाज है, उनमें व्यावसायिक यानी व्यवसाय रूपी संस्कृति की बोलबाला यानी बोलबाला यानी कि प्रचलित है, प्रचलन है। इसके कारण गुरु शिष्य के संबंधों में भी परिवर्तन आया है। हम जानते थे कि हाँ पहले हमारी शिक्षा प्रणाली कैसी थी कि जो बच्चे होते हैं वो कहाँ पे, वो आश्रम में जाके अपने गुरु के पास बैठकर वो शिक्षा है वो लेते थे। पर आज के ज़माने में तो स्थिति बिल्कुल बदल गई है। पहले हम विद्यालय है वो हम मंदिर के समान माने जाते थे और हमारा मंदिर का पुजारी यानी हमारे गुरु को हम बहुत ही सम्मान देते थे और ईश्वर प्राप्ति का एक माध्यम शिक्षा को हम मानते थे। उस जमाने में पैसा देकर शिक्षा भी खरीदी नहीं जाती थी, पर आज की जो स्थिति है वो बिल्कुल बदल गई है। अब शिक्षण कार्य क्या बन गया है तो पेट पालने का साधन यानी कि जीवन निर्वाह का एक साधन है वो बन गया है। जिसे भारतीय संस्कृति कहा जाना चाहिए वह आज भारतीय मानसिक स्थिति में क्रियाशील नहीं है। आज एक प्रकार की अव्यवस्थित व्यावसायिक संस्कृति व्याप्त है, जिसकी जड़ शायद यूरोप में है। हम सब जानते हैं कि हमारे वेद उपनिषद में ऐसी कई शिक्षण प्रणाली नहीं है, बट ये सब अंग्रेजों जब भारत में आई तो उनकी ही ये नई शिक्षण प्रणाली ने, प्रणाली को है वो जन्म है वो दिया गया है। और आज की ये एक प्रकार की जो अव्यवस्थित व्यावसायिक संस्कृति जो व्याप्त है, जो देखने को मिलती है, उनकी जड़ यूरोप में है। क्योंकि हमारी शिक्षण प्रणाली और हम जानते हैं कि हमारे वेदों उपनिषद में ऐसे कहीं भी हमारे जो ये बड़े-बड़े ग्रंथ है उसमें कई ऐसी शिक्षण प्रणाली दी गई नहीं है। इसीलिए यहाँ पे जो लेखक है वो कहते हैं कि उनकी जड़ कहाँ पे है तो कि शायद यूरोप में है, क्योंकि अंग्रेजों ने यहाँ पे आके ये नई शिक्षण प्रणाली को जन्म दिया। भारतीयों के सार्वजनिक व्यवहार में गुरु शिष्य संबंध का भी तदन रूप परिवर्तन हो गया। यहाँ के गुरु वेतनभोगी नहीं होते थे और न शिष्य को शुल्क देना पड़ता था। पैसे देकर विद्या खरीदने का यह क्रय विक्रय पद्धति निसंदेह उस भारतीय मिट्टी की उपज नहीं है।
आज के भारतीयों का जो सार्वजनिक व्यवहार है, गुरु शिष्य का संबंध तदंत कैसा हो गया तो कि परिवर्तनशील हो गया है। पहले जो गुरु थे वो वेतन भोगी नहीं थे, वो सिर्फ शिक्षा देना जानते थे और न शिष्यों को शिक्षा पाने के लिए शुल्क यानी कि फीस वो सिखा सिखा मतलब कि देनी पड़ती थी। वेतन भोगी यानी कि वेतन पर उनका गुजारा चलने वाले हो वैसे नहीं थे। ऐसे पैसे देकर विद्या खरीदने का जो ये लेन देन, क्रय विक्रय मतलब कि लेन देन की जो पद्धति वो निसंदेह, मतलब उसमें कोई संदेह नहीं है कि वो हमारे भारतीय मिट्टी की उपज है, मतलब कि हमारे वो भारत की शिक्षा प्रणाली नहीं है। शिक्षणालय एक प्रकार के आश्रम अथवा मंदिर के समान थे। गुरु को साक्षात परमेश्वर ही समझा जाता था। शिष्य पुत्र से अधिक प्रिय होते थे। यहाँ सम्मान मिलना ही यहाँ सम्मान मिलना ही शक्ति पाने का रहस्य है। प्राचीन काल में गुरु की शिक्षादान क्रिया उनका आध्यात्मिक अनुष्ठान थी। परमेश्वर प्राप्ति उनका एक माध्यम था। वह आज पेट पालने का जरिया बन गई है। हम सब जानते हैं कि हमारा जो शिक्षणालय था किस प्रकार था, तो कि पहले आश्रम में या फिर मंदिर में एक प्रकार का हमारी शिक्षणालय की मतलब कि वो पद्धति के आश्रम में बच्चे हैं वो पढ़ने वो जाते थे, वहाँ पे सब कार्य भी वो करते थे। सिर्फ ज्ञान प्राप्त करना है, वो ज्ञान के साथ साथ बहुत ऐसी चीज़ें हैं वो भी वो सीखते थे। गुरु को साक्षात ईश्वर है वो समझा जाता था और शिष्य भी शिष्य भी है वो अपने पुत्र से भी अधिक प्रिय होते थे गुरु को। सही है, यहाँ पे जो हमें एक वाक्य दिया गया है कि गुरु को साक्षात परमेश्वर माना जाता था। हमने मीराबाई को देखा कि वो अपने सदगुरु को अपने ईश्वर के समान मानती है। कबीर ने भी कहा है ना गुरु के बारे में, तो गुरु की जो महिमा बताई उसमें भी उसने कहा था कि गुरु गोविंद दोनों खड़े, किसको लागू पाए, बलिहारी गुरु आपकी गोविंद दियो दिखाए। हम सब जानते हैं कि दोनों खड़े हैं, गुरु और गोविंद। गोविंद यानी कि कृष्ण भगवान जिसे हम कर सकते हैं कि दोनों खड़े खड़े हैं, पर मैं किसको पाई लागू, पर वो गुरुदेव है जिनके कारण जिसने मुझे गोविंद है वो दिखाया है। मतलब कि कबीर ने भी गुरु की जो महिमा गाई है और गुरु को है वो ईश्वर के समान माना गया है। शिष्य पुत्र से अधिक प्रिय होते हैं। उनका उदाहरण हम ले जाए तो महाभारत का एक पात्र द्रोणाचार्य, उनका पुत्र अश्वत्थामा। अश्वत्थामा को भी ऐसी विद्या नहीं सिखाई थी जो अर्जुन को द्रोणाचार्य ने सिखाई थी, क्योंकि द्रोणाचार्य उनका प्रिय पुत्र था। तो ये भी एक उदाहरण है जो प्रिय शिष्य का, जो अर्जुन और जो अपने गुरु द्रोण का उदाहरण जो यहाँ पे लागू होता है।
यहाँ पे सम्मान मिलना ही शक्ति पाने का रहस्य था। प्राचीन काल में गुरु की शिक्षादान क्रिया उनका आध्यात्मिक अनुष्ठान थी और ईश्वर प्राप्ति ही उनका एक माध्यम था। पर आज वो क्या बन गए? तो कि आज वो जो शिक्षा है वो आज पेट पालने का साधन बन गई है, मतलब कि जीवन निर्वाह का जरिया है वो बन गई है, एक रास्ता है वो बन गई है। प्रारंभ में विवेकानंद को भारत में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त नहीं हुआ, पर जब उन्होंने अमेरिकन नाम कमा लिया तो भारतवासी दौड़ मिलाए लेकर स्वागत करने। तो हम जानते हैं विवेकानंदन, बरोबर? विवेकानंद तो वैसे सब जानते ही, वो वेदांत के विख्यात और प्रभावशील आध्यात्मिक गुरु थे, जिनका बचपन का नाम था नरेंद्रनाथ। अठारह में अमेरिका के शिकागो में विश्व धर्म महापरिषद में उन्होंने भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किया था और रामकृष्ण परमहंस के शिष्य भी रहे थे। तो ये जो विवेकानंद है, उनको सबसे पहले भारत में महत्वपूर्ण स्थान नहीं मिला था, पर जब वो अमेरिका अमेरिका गए, जब उन्होंने नाम कमाया तो सब भारतवासी दौड़ मिलाए, मतलब कि दौड़ के उनका स्वागत करने लगे। वैसे ही रविंद्रनाथ ठाकुर को भी नोबेल पुरस्कार मिला तो बंगाली लोग दौड़े हुए राग आलापते हुए, अमादेर ठाकुर अमादेर कठोर सपूत, रविंद्रनाथ ठाकुर, जिनको नोबेल पुरस्कार है वो मिला गया था। नोबेल पुरस्कार जो है वो नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में वर्ष 1901 से शुरू है वो किया गया था। ये जो नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो शांति है, साहित्य है, भौतिक है, रासायनिक, चिकित्सा विज्ञान और अर्थशास्त्र में विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार है वो दिया जाता है। ये जो नोबेल पुरस्कार है, वो नोबेल पुरस्कार के रूप में प्रशस्ति पत्र और साथ में चौदह लाख डॉलर की राशि है वो दी जाती है। तो रविंद्रनाथ ठाकुर को जब ये पुरस्कार मिला, जिन्होंने शांति निकेतन की भी स्थापना की थी, तो उनको जो ये नोबेल पुरस्कार मिला तो सब बंगाली लोग है वो दौड़ने लगे कि भाई अमादेर ठाकुर। वैसे ही दक्षिण भारत में कुछ समय पहले तक भरतनाट्यम और कथकली को नहीं पूछता था, पर जब उसे विदेशों में मान मिलने लगा तो आश्चर्य से भारतवासी सोचने लगे, अरे हमारी संस्कृति में इतनी अपूर्व चीज भी पड़ी थी क्या? यहाँ के लोगों को अपनी खूबसूरती नजर नहीं आती, मगर पराये का सौंदर्य देखकर मोहित हो जाते थे। भरतनाट्यम और कथकली, कथकली है और मालाबार कोचिन और त्रावणकोर की आसपास का नृत्य है और केरल की एक शास्त्रीय रंग कला है। भरतनाट्यम है वो दक्षिण भारत की शास्त्र शास्त्रीय नृत्य शैली है, जिनमें भाव, राग और ताल तीनों कला का समावेश है होता है।
इसीलिए भरतनाट्यम नाम है वो अस्तित्व में आया है। और ऐसा माना भी जाता है कि यह भरत मुनि के नाट्य शास्त्र पर आधारित है। तो ये जो हमारे शास्त्र नृत्य है, भरतनाट्यम और कथकली, पहले कोई उसे पूछता भी नहीं था, वरना वो तो हमारी ही संस्कृति है। फिर भी कोई ऐसी इसके बारे में जानता भी नहीं था। पर जब विदेशों में इन सब चीज़ों को मान मिलने लगा तो सबको मतलब आश्चर्य हुआ कि हमारी संस्कृति में ऐसी अपूर्व चीज़ें भी पड़ी है क्या? हमारे जो लोग हैं, वो हमारी खुद की जो खूबसूरती है वो उनको नज़र नहीं आते। पर दूसरों के मतलब कि पराया जो सौंदर्य है, पराई जो खूबसूरती है, वो देखकर वो मोहित है, वो हो जाते हैं। देखते हैं आगे। जिस देश में ज्ञान पाने के लिए मैक्समूलर ने जीवन भर प्रार्थना की, उस देश के निवासी आज जर्मनी और विलायत जाना स्वर्ग जैस, स्वर्ग जाने जैसा अनुभव करते हैं। ऐसे लोगों को प्राचीन गुरु शिष्य संबंध की महिमा सुनाना गधे को गणित सिखाने जैसा व्यर्थ प्रयास ही हो सकता है। एक यहाँ पे जो उल्लेख किया है मैक्स मुलर, बरोबर? वो मैक्स मुलर कौन है? तो मैं जो फेडरिक मैक्स मुलर, उनका पूरा नाम है, वो जर्मन वासी थे और वो जर्मन भाषाविद वेदों के ज्ञाता थे। जन्म से ही वो जर्मन होने के बावजूद अधिकांश जीवन उन्होंने इंग्लैंड में बिताया था और वहीं पे उन्होंने अध्ययन भी किया था। तो ऐसे जो लोग हैं, जो जीवन भर जो कहते हैं यहाँ पे कि जो मैक्स मुलर है, उसने जीवन भर ऐसी प्रार्थना कर की थी कि उस देश का निवासी भी फिर भी वो जर्मनी और विलायत जाना है, वो उसका अनुभव जैसे स्वर्ग मिल गया हो। हमारे भी, हमारे देश में भी बहुत सारी ऐसी सुविधाएँ, फिर भी शिक्षा पाने के लिए हम कहीं और देश में जाए, विदेश में जाए तो हमें ऐसा लगता है कि शायद ये तो हमें स्वर्ग जैसा मिल गया हो। ऐसे जो लोग हैं, उसको अगर हमारा जो प्राचीन गुरु शिष्य का संबंध है, अगर उसकी महिमा हम सुनाएँगे तो उसके सामने तो कैसा लगा? तो गधे को गणित सिखाना जो मुहावरा है, मतलब कि अयोग्य को ज्ञान देना, यानी कि व्यर्थ प्रयत्न, हम कितना भी समझाए पर उसमें यह बातें उसके दिमाग में जाने वाली ही नहीं है। अगर देखते हैं, एक बार सुप्रसिद्ध भारतीय पहलवान गामा मुंबई आए। उन्होंने विश्व के सारे पहलवानों को कुश्ती में चैलेंज दिया। अखबारों में यह समाचार प्रकाशित होते ही एक पारसी पत्रकार ने उत्सुकतावश उनके निकट पहुंचकर उनसे पूछा, साहब, विश्व के किसी भी पहलवान से लड़ने के लिए आप तैयार हो तो आप अपने अमुक शिष्य से ही लड़कर विजय प्राप्त करके दिखाओ। एक बार क्या होता है, गामा गामा है वो हमारा भारतीय पहलवान है।
ये जो कुश्ती और पहलवानी है, वो भारतीय उपमहाद्वीप में प्रचलित कुश्ती का जो नाम है वो पहलवानी है। पहलवानी है वो मल्ल युद्ध से ही उपजी हुई है और ऐसा माना जाता है कि उनका जो रचनाकार है वो मुगल साम्राज्य को माना जाता है। तो एक बार ये जो सुप्रसिद्ध पहलवान जो गामा है वो मुंबई आते हैं और उन्होंने विश्व के सारे पहलवानों को कुश्ती में चैलेंज देते हैं। उस समय अखबारों में भी ये समाचार प्रकाशित होता है कि सॉरी, जैसे ही ये समाचार अखबारों में प्रकाशित होता है तो एक पारसी पत्रकार है वो उत्सुकता, वो, वो मतलब उत्साह हो जाता है और वो गामा के निकट जाकर उन्हें कहते हैं कि साहब, आप विश्व के किसी भी पहलवान से लड़ने के लिए तैयार हो तो फिर आप अपने कोई ऐसे शिष्य के साथ ही लड़कर विजय प्राप्त करके दिखाओ। गामा आजकल के शिक्षा क्रम में रंगे नहीं थे, इसीलिए उन्हें इन शब्दों ने हैरान कर दिया। आंखें फाड़कर उस पत्रकार का चेहरा ताकते ही रह गए। बाद में धीरे से कहा, भाई साहब, मैं हिंदुस्तानी हूँ, हमारा अपना एक निजी रहन सहन है, शायद इससे आप परिचित नहीं है। जब भी, जब वो पारसी ने, पारसी जो है पत्रकार, उन्होंने ऐसा कहा कि आप सबसे तो लड़ सकते हो, पर आप अपने ही शिष्य से लड़कर विजय प्राप्त करके दिखाओ। पर आज की जो शिक्षण प्रणाली है उसमें जो शिक्षा का क्रम है उसमें गामा रंगे नहीं थे, मतलब कि रंगना मतलब कि उसका, उस पर उसका इतना गहरा प्रभाव नहीं पड़ा था। जब भी ये पारसी ने ये शब्द बोले तो वो तो हैरान हो गए और उनको, उनके सामने उनका चेहरा ताकते रहे। ताकता रहना मतलब कि वो आश्चर्य से देखते रहे। फिर वो बोले कि मैं हिंदुस्तानी हूँ और हमारा भी एक खुद का एक रहन सहन है, शायद आप इससे परिचित। जिस लड़के का आपने नाम लिया वह मेरे पसीने की कमाई, मेरा खून है और मेरे बेटे से भी अधिक प्यार है। इसमें और मुझमें फर्क ही नहीं कुछ। मैं लड़ा या वह लड़ा, दोनों बराबर ही होगा। अब गामा है वो उन पत्रकार को कहते हैं कि आप जो मेरे शिष्य का नाम ले रहे हो वो मेरे पसीने की कमाई यानी मेरे कठिन परिश्रम का फल है, वो मेरा ही खून है और मेरे बेटे से भी अधिक प्यार है। मेरे और उसमें कोई फर्क ही नहीं है, मैं लड़ूं या मेरा शिष्य लड़े, दोनों एक ही है। और हमारी इस परंपरा को आप समझने की चेष्टा करें, मतलब कि आप हमारी जो परंपरा है वो समझें। और वो आगे भी कहते हैं कि हम लोग है वो वंश परंपरा से अधिक हम शिष्य परंपरा को मान देते कि हमें अपनी शिष्य परंपरा है वो ज़्यादा पसंद है। हमने शुरुआत में भी देखा था कि गुरु शिष्य में जो गुरु और शिष्य का जो संबंध है, गुरु अपने बेटे से भी ज़्यादा अपने शिष्य को प्रेम करते, तो यहाँ यहाँ भी वही देखने को मिलता है।
ख्याति और प्रभाव में हम सदा यह चाहते हैं कि हम अपने शिष्यों से कम प्रभावी रहे। देखो यहाँ पे कि जो गुरु है वो हमेशा यही चाहता है कि मुझसे भी ज़्यादा नाम है वो मेरा शिष्य कमाए। हम प्रभावी हो नहीं रहे तो ठीक है, पर मेरा जो शिष्य है वो मुझसे भी आगे बढ़े, मुझसे भी आगे है वो जाए। यानी हम यही चाहेंगे कि संसार में जितना नाम मैंने कमाया उससे कहीं अधिक मेरे पिता कमाए। मुझे लगता है आप हिंदुस्तानी नहीं हो। देखो यहाँ पे भी गुरु ये जो हमेशा शिष्य का भला ही चाहते हैं, भले ही सिखाया गुरु ने ही है सब कुछ, फिर भी गुरु जब प्रख्यात होने की, जब ख्याति मिलने की बात आती है तो गुरु है वो पीछे होके अपने शिष्य को है वो आगे करते हैं। और गुरु भी वही कहते हैं। देखो यहाँ पे गामा पहलवान भी वही बोल रहे हैं कि मैं हमेशा मतलब हम ऐसा ही चाहते हैं कि मेरा नाम जितना हो, बरोबर, जितना नाम मैंने कमाए उससे अधिक भी मेरे पिता है वो कमाए। और वो कहते हैं कि मुझे लगता है जिस तरह से आप बात कर रहे हो वैसे आप हिंदुस्तानी नहीं हो। भारत में गुरु शिष्य संबंध का वह भव्य रूप आज साधुओं, पहलवानों और संगीतकारों में थोड़ा बहुत ही सही पाया जाता है। भगवान रामकृष्ण बरसों योग्य शिष्य पाने के लिए प्रयत्न करते रहे। उनके जैसे व्यक्ति को भी उत्तम शिष्य के लिए रो रो कर प्रार्थना करनी पड़ी थी। इसे समझा जा सकता है कि एक गुरु के लिए उत्तम शिष्य कितना महंगा और महत्वपूर्ण है। संतान प्राप्ति वर्ग उन्हें दुख नहीं देता, पर बगैर शिष्य के रहना रहने के लिए वे एकदम तैयार नहीं होते थे। देखो यहाँ पे कि अभी भी जो गुरु शिष्य का जो संबंध है वो आज भी भव्य रूप में थोड़ा सा ही सही पर साधुओं, पहलवान और संगीतकारों में देखने को मिलता है। भगवान रामकृष्ण है वो बरसों तक योग्य शिक्षा शिक्षा सॉरी योग्य शिष्य पाने के लिए वो प्रयत्न करते रहे और उन जैसे व्यक्ति को भी उत्तम शिष्य पाने के लिए रो रो कर प्रार्थना है वो करनी पड़ती थी। बस इससे ही हम देख सकते हैं, इससे ही हम समझ सकते हैं कि एक गुरु के लिए उत्तम शिष्य कितना महंगा और महत्वपूर्ण है। संतान प्राप्ति का वर्ग उन्हें दुख नहीं देता, पर उसे बगैर शिष्य के रहना वो एकदम से भी तैयार नहीं होते थे। इस संबंध में भगवान ईशा का एक कथन सदा स्मरणीय है। उन्होंने कहा था, मेरे अनुयायी लोग मुझसे कहीं अधिक महान है और उनकी जुतियां होने की योग्यता भी मुझ में नहीं है। यही बात है, गांधी जी बनने की क्षमता जिनमें है उन्हें गांधी जी अच्छे लगते हैं और वे ही उनके पीछे चलते भी हैं। विवेकानंद सिर्फ उन्हें पसंद आएंगे जिनमें विवेकानंद बनने की अद्भुत शक्ति निहित है। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है कि भगवान ईशा का एक कथन है वो याद है तो जो बताया गया है कि मेरे अनुयायी जो है वो लोग मुझसे कहीं अधिक महान है।
और उनकी जूतियाँ उनकी जूतियाँ होने के भी योग्यता मुझमें नहीं है। जूतियाँ मतलब कि वो जूता बनने का नहीं है मतलब कि मैं उसके पैर की जूती भी की, की बराबर नहीं हूँ। यही बात है कि जैसे हम देखते हैं कि जिसमें गांधी जी बनने की क्षमता है, जिसमें गांधी जी बनने का उत्साह है, गांधी जी बनने की कैपेबिलिटी जिसे कह सकते हैं हम क्षमता, वो है, उन्हें गांधी जी अच्छे लगते हैं तो वो उनके ही राह पर चलते हैं। जैसे विवेकानंद विवेकानंद सिर्फ़ वही बनते हैं, उनको ही पसंद आते हैं जिनमें विवेकानंद बनने की एक अद्भुत शक्ति है वो रहती है। कविता के मर्मज्ञ और रसिक स्वयं कवि से अधिक महान होते हैं। संगीत के पागल सुनने वाले ही स्वयं संगीतकार से अधिक संगीत का रसास्वाद करते हैं। सही है, कविता का जो मर्मज्ञ यानी कि जो रहस्य है, उनकी जो रसिकता है, वो स्वयं कवि से अधिक है वो महान होते हैं। जैसे संगीत के जो है पागल सुनने वाले, वो संगीतकार से भी अधिक है वो महान होते हैं। और वही है जो संगीत का रसास्वाद यानी उनका आनंद है वो लेते हैं। यहाँ पूज्य नहीं, पुजारी श्रेष्ठ है। यहाँ सम्मान पाने वाला नहीं, सम्मान देने वाला महान है। स्वयं पुष्प में कुछ नहीं है, पुष्प का सौंदर्य उसे आने वाली दृष्टि में है। दुनिया में कुछ नहीं है, जो कुछ भी है वह हमारी चाह में, हमारी दृष्टि में है। यह अद्भुत भारतीय व्याख्या अजीब सी लग सकती है, पर हमारे पूर्वज सदा इसी पथ के यात्री रही है। देखो यहाँ पे वही कहा गया है कि जो कवि है वो वो सिर्फ गाता है, पर कविता का जो रहस्य है, कविता का जो आनंद है, वो तो सुनने वाला ही है वो मान सकता है। इसीलिए कवि से भी ज़्यादा तो वो कविता सुनने वाला है वो महान है। वैसे ही संगीत को जो सुनने वाला है वह स्वयं है वो संगीतकार से भी अधिक संगीत का आनंद जो है वो लेता रहता है। यहाँ पे जो पूज्य है वो नहीं, बट जो पुजारी है वो श्रेष्ठ है। सम्मान पाने वाला नहीं, बट जो सम्मान देने वाला है वो महान है। जानते हैं कि पुष्प में कुछ नहीं है, पर जो फूल, जो पुष्प है, उनका जो सौंदर्य है उससे आने वाली दृष्टि में है। दुनिया में कुछ नहीं है, जो कुछ भी है हमारी चाह, हमारा प्यार हमारी दृष्टि में ही है। ये जो व्याख्या है वो हमें थोड़ी कैसी लगेगी, थोड़ी अजीब लगती है, पर हमारे जो पूर्वज है वो सदा इसी रास्ते के यात्री है वो रहे हैं। उत्तम गुरु में जाति भावना भी नहीं रहती। कितने ही मुसलमान पहलवानों के हिंदू चेले हैं और संगीतकारों के मुसलमान शिष्य है। सही बात है, जहाँ पर शिक्षा है वहीं पे कहीं पे भी जाति भावना रहती नहीं है, शिक्षा शिक्षा रहती है।
ज्ञान पाने का एक जरिया है। पर यहाँ पे भी देखो जाति भाव भी नहीं बताया गया है कि जो गुरु तो अच्छे जो गुरु है, जो सज्जन है, उत्तम गुरु है, उनमें जाति भावना नहीं रहती। ऐसे ही बहुत से मुसलमान पहलवान हैं जिनके चेले हैं वो, यानी कि जो उनके शिष्य है वो हिंदू रहे। वैसे बहुत से संगीतकार है, संगीतकारों के मुसलमान जो है वो शिष्य रहे हैं। यहाँ परख गुण की, साधना की और प्रतिभा की होती है। भक्ति और श्रद्धा की ही कीमत है, न कि जाति संप्रदाय, आचार विचार या धर्म की। सही बात है। जिनमें गुण है, जिनमें साधना है, प्रतिभा है और उनकी भक्ति और श्रद्धा की ही यहाँ पे कीमत है कि नहीं कोई कि कोई जाति का यह मुस्लिम है, यहाँ पे हिंदू ऐसा कोई नहीं। उनके आचार विचार, धर्म, उनकी कीमत नहीं, पर जो में गुण है उन गुण को परख कर गुरु है वो अपने, अपना जो शिष्य है वो बनाते हैं। वो कोई ऐसा जाति भाव नहीं करते। उनके लिए सब शिष्य एक ही समान है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, कोई भी हो। मुझे क्या लिखाया था कि एक विद्वान मुसलमान नहीं, उन्होंने कभी नहीं सोचा कि यह हिंदू है और मुसलमान बनना चाहिए। पुराने जमाने में मौलवी लोग बड़े बड़े रामायणी होते थे और आज देहांतों में भरत मियाँ, रंजीत मियाँ आदि अधिक संख्या में दिखाई देते हैं। देखो यहाँ पे कि मुझे क्या लिखाया था कि एक विद्वान मुसलमान ने ही कहा। ठीक है, क्या कहते हैं वो कि उन्होंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं था कि यह हिंदू है कि मतलब कि यह हिंदू है तो और ये मुसलमान बनना चाहिए। पुराने ज़माने में जो मौलवी मौलवी लोग को जो पता है ना कि वो जो मुसलमान के जो रहते हैं वो अपने मतलब अल्लाह की जो बंदगी करते हैं, जैसे हमारे में वो ब्राह्मण रहते हैं, तो वो जो मौलवी लोग हैं वो बड़े बड़े रामायणी, रामायणी यानी कि राम की कथा कहने वाले होते थे। तो कैसे हम मान ले कि हिंदू मुस्लिम वैसे भेदभाव जो जाति भाव वो हम कैसे मान ले, क्योंकि वो भी सब ईश्वर तो एक ही है। अगर वो भी ये ऐसे मतलब मुसलमान मौलवी होके भी अगर रामायण राम की जो कथा कह सकते हैं तो हम सब एक ही है। आज के गुरु भी सिर्फ सेवा लेने में ही चतुर है, देने में नहीं। उपनिषदों में आचार्यों ने कहा सेवा देने की चीज है, लेने की नहीं। हाँ, अब बताइए आज की जो परिस्थितियाँ है वो कि हमारे आज के जो गुरु है वो सेवा लेने में ही चतुर है पर देने में नहीं। आज की हम परिस्थिति सब देख रहे कि कैसी हमारी परिस्थिति है वो हो गई है। ठीक है, चलो कि वेतन भोगी हो गए, पर वेतन भोगी के साथ साथ अगर गुरु है वो अपनी ईमानदारी, अपनी निष्ठा के साथ अपना कार्य पूर्ण करे तो भी काफ़ी है। पर कई ऐसे गुरु भी है वो सिर्फ सेवा लेने में जानते हैं, कभी सेवा देने में नहीं मानते। उपनिषदों में आचार्यों ने कहा था कि सेवा देने की चीज़ है, लेने की नहीं। मतलब कि हम हो सके उतनी सेवा दो पर लो नहीं। सेवा लेने के अधिकारी बच्चे, रोगी, असहाय और वृद्ध बच्चों को परमेश्वर का ही मूर्ति स्वरूप समझो। सेवा रूपी पूजा से उनकी शक्ति को प्रज्वलित करने क्षमता और सहृदयता रखने वाली ज्ञानी और तपस्वी पुरोहित आजकल के गुरु नहीं रह गए। देखो, उपनिषद में भी कहा गया है कि सेवा है वो देने की चीज़ है, लेने की नहीं। हाँ, सेवा कौन ले सकता है? कि उनका जो अधिकार है वो बच्चे हैं, जो रोगी है, जो जो असहाय लोग हैं, जो बूढ़े लोग हैं, उनको ही परमेश्वर का कैसा तो कि मूर्ति का रूप समझो। हमें कोई मूर्ति के सामने जाके भी भगवान की पूजा करो या नहीं करो, पर जो ऐसे लोग हैं उनको अपनी सेवा दो, उनकी सेवा करो, तो वही हमारा ईश्वर, उसमें ही हमें अपना ईश्वर है वो देखने को लगता है। और हमारी सेवा रूपी जो पूजा है उससे उनकी शक्ति प्रज्वलित करने की क्षमता और सहृदयता रखने वाली आज के जो एक ज्ञानी और तपस्वी पुरोहित है वो हमें जो आजकल के गुरु है वो भी नहीं रह गए। किसी भी देव मंदिर की मूर्ति की शक्ति उतनी ही मात्रा तक ही संभव है जितनी मात्रा तक उसके पुजारी की भाव पूजा में नैवेद्य भावना भरी रहती है। क्या कहा गया है कि जैसे देव मंदिर में जो मूर्ति की शक्ति होती है, वैसे ईश्वर तो हर जगह है ही, फिर भी अगर हम देव मंदिर जाए तो मूर्ति की शक्ति है वो तब तक रहेगी। कब तक? तो कि हम लोग जितनी मात्रा में पुजारी ने भाव पूजा से जो नैवेद्य यानी कि जो प्रसाद धरा है, जो प्रसाद भरा रहता है, उतने तक ही मूर्ति की शक्ति है वो जो है वो सीमित है। उनके द्वारा वही यहाँ पे बताया गया है कि ज्ञान भी हमें उतना ही मिलता है जितना, जितनी आप सेवा दो। आप जितनी सेवा दो उतनी आपको है वो मिलता है। मतलब कि यहाँ पे जो गुरु शिष्य के संबंध में जो परिवर्तन आया है वो परिवर्तन ये निबंध के जरिए क्या क्या परिवर्तन आए है। पहले की जो शिक्षा प्रणाली कैसी थी, आज की हमारी शिक्षा प्रणाली कैसी है, पहले गुरु शिष्य के संबंध में किस मतलब कि कैसा जो थे वो कैसे थे और आज के हमारे गुरु शिष्य के संबंध में कैसा परिवर्तन आया है वो दिखाया गया है। वैसे पहले गुरु शिष्य के संबंध थे वो एक अपना पुत्र और एक पिता और पुत्र का संबंध के बराबर था। अपने पुत्र से भी ज़्यादा गुरु है वो अपने शिष्य से प्यार करते हैं। आज क्या वो देखने को मिलता है? क्या फिर से वही प्रश्न है वो गूंजते हैं, वही प्रश्न है जो हमारे लेखक ने हमें शुरुआत में भी है वो पूछा गया था, क्या सच में ये परिस्थिति, ये स्थितियाँ ऐसी हो गई है? क्या आज भी ऐसे गुरु है जो अपनी निष्ठा ईमानदारी के साथ अपना कार्य करते हैं? सच में सोचने के लिए ये निबंध है वो हमें मजबूत कर, मजबूत, सॉरी, मजबूर है वो कर देता है। यही है जो हमारे ये निबंध में हमने जाना।